हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरी किचन में आज मैं बनाने चाहरे हूं साबुदाना कटलेट इसके लिए मैंने दो मेडियम साइज के आलू लिए हुए हैं जिसे बॉयल करके छेल लिया है यह आदा गंटा पहले भीग होया हुआ साबुदाना है जो हाफ अफ कफ है यह दो टेबल स्पून कॉन्प्रो ले लिया है मैंने दो से तीन हरी मिर्ट जिसे बारी काट लिया है हाफ टी स्पून नमक या आप अपने स्वादा नुजा नमक ले सकते हैं इसके अलावा साबुदाना कटलेट तलने के लिए हमें तेल चाहिए हैं सबसे पहले एक मिक्स कर लिया है अब इसमें थोड़ थोड़ा करके साबुदाना टालेंगे और मिक्स करेंगे अब इसमें नमक और यह हरी मिर्च भी टाल देंगे आपको अगर तीखा ज्यादा पसंद हो तो आप हरी मिर्च और डाल सकते हैं अब कॉंफ्रोर डालेंगे देखे मैंने एक साथ पूरा कॉंफ्रोर नहीं डालाया जितना हमें जरूरत होगा हम उतनी ही डालेंगे अब मैं इसके छोड़ी छोड़ी बॉल्स बना लूँगी अगर आलू आपके हाथ में चिपक रहे हैं तो आप दोनों हाथों में तेल लगा के भी बॉल्स बना सकते हैं इससे बड़ी आसानी से बॉल्स बन जाती है यह देखिए बॉल्स बन के तयार है अब मैं तेल लग दूँगी गरम होने के लिए इसके बाद हमें इससे डी फ्राइ करेंगे देखिए कड़ाई में तेल गरम हो गया है तेल हमें तोड़ा जादा गरम चाहिए बनाई यह आलू नीचे चिपक सकते हैं देखिए आलू नीचे से सिख गया है अब हम इसे पलट देते हैं यह देखिए यह देखिए आलू दूसरी साइट से भी सिख गया है अब मैं इसे निकाल दोती हूँ साहुदान कटलिट बनकर तयार है आप इसे बनाईए खाईए और अगर आपको मेरी यह रेज़ पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मन भूलिएगा